कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का आज एलडीसी का एग्ज़ाम भी था। उम्मीद है कि आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा जा रहा होगा और जिनका आगे एग्ज़ाम है उनके लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है। और आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ एक डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन जो TIME AND WORK, आपको पता है TIME AND DISTANCE चल रहा है, तो उसमें मैं आपको आज सिखाने वाला हूँ। एक तरह का क्वेश्चन आता है जैसे जल्दी जल्दी, चाहे देरी देरी, चाहे देरी पहले वाला। तो चार तरह का क्वेश्चन होता है, हम चारों तरह आपके लिए ले आए हैं और खूब अच्छे से आज सिखाने वाला हूँ। तो उससे पहले आप थोड़ा सा थ्योरी सीख लीजिए, खूब मज़ा आएगा आपको, आज भी अच्छा लगेगा आज क्लास। <clears throat> तो पहले हम लोग थोड़ा सा थ्योरी सीखेंगे। थ्योरी में क्या, देखिए हमारा, हमारा जो एम रहेगा आज सीखने का, देखिए पहले तो आप देखिए हमारा चैप्टर का नाम क्या है, TIME, SPEED AND DISTANCE, ठीक है। तो इसमें हम लोग आज जो सीखने वाले हैं उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आज जो सीखने वाले हैं उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। मतलब एक क्वेश्चन आता है देरी देरी पहले पहले वाला, जैसे कि क्या रहता है, पहले थोड़ा सा थ्योरी सीखिए। जैसे कि मान लीजिए कि एक हम फिक्स TIME कर दे कि 10 बजे, ये लाइन खींच दे रहे हैं कि ये फिक्स TIME है और इस लाइन को हम नाम दे रहे हैं कि ये 10 बजे का बात है। 10 बजे सुबह में, सुबह 10 बजे आपको ऑफिस जाना है। मान लीजिए एकदम फिक्स TIME है कि 10 बजे आपको ऑफिस पहुंचना है और कोई आदमी कहे कि हम 10 मिनट चाहे 10 मिनट लेट ले पहुँचे, यहाँ लिख दे रहे हैं, वो क्या हुआ देखिएगा यहाँ पे, वो कहेगा कि हम 10 मिनट देर से पहुँचे, मतलब 10 मिनट देरी हो गया पहुँचने में, ठीक है। एक तो बोलेगा कि मान लीजिए 10 मिनट देरी हो गया, और ऐसा भी कंडीशन वहीं पे लिया लिखा रहेगा, मतलब देरी, और मान लीजिए वो बोल देगा कि 5 मिनट पहले पहुँचे। एक आदमी ऐसा भी होगा जो स्पीड अलग होगा तो वो 5 मिनट पहले पहुंचेगा, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है। ध्यान क्या देना है, आप थोड़ा सा समझिएगा चीज़ों को। मतलब कहना बस ये चाह रहे हैं कि मान लीजिए आपको 10 बजे ऑफिस पहुंचना है, एक आदमी अपना कुछ स्पीड से गया तो 10 मिनट देरी हो गया, एक आदमी थोड़ा फास्ट गया तो दस पाँच मिनट पहले पहुंच गया, मतलब एक आदमी को 10 मिनट देरी हो रहा है। और मान लीजिए वो वही आदमी हो और उसका चाल अलग हो जाए, मतलब 5 मिनट पहले पहुंच जा रहा है, चाल अगर स्पीड बढ़ाएगा तो पहले पहुंच जाएगा, धीरे जाएगा तो लेट पहुंचेगा। तो ध्यान दीजिए ऐसे कंडीशन में हुआ क्या होगा, मान लीजिए किसी को 10 बजे ऑफिस जाना है और वो 10 मिनट देरी से गया, इसका मतलब वो पहुंचा कब होगा, तो आप बोल सकते हैं दस बज के दस मिनट पे, दस बज के दस मिनट पे पहुंचा होगा कि नहीं। और कोई कहे कि अगर वो आदमी मान लीजिए चाल बढ़ा लेता है तो 5 मिनट पहले पहुंच गया, तो ऑफिस 10 बजे के जगह 5 मिनट पहले पहुंचने का मतलब वो 9 बजे कब पहुंचा होगा, पचपन मिनट पे पहुंचा होगा। तो अगर हम ध्यान दें, अगर हम बोले कि यहाँ पे समय का अंतर क्या है, दोनों कंडीशन में समय का अंतर क्या है, तो आप देखिए ये यहाँ पे नौ पचपन में पहुँच रहा है, पाँच मिनट पहले पहुँच रहा है तो, और दस मिनट देरी हो रहा है तो दस दस में पहुँच रहा है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ जो समय का अंतर है इन दोनों का, आप देखिए नौ पचपन है, वहाँ दस दस है, तो पंद्रह मिनट का अंतर दिख रहा है। नौ पचपन और दस दस में कितने मिनट का अंतर है, समय का अंतर कितना है, समय का अंतर। तो आप बोलेंगे यहाँ समय का जो अंतर है सर पंद्रह मिनट का है, है कि नहीं पंद्रह मिनट का? आप सोचिए समय का अंतर कितना मिनट का है, पंद्रह मिनट का। आप देख लीजिए दस दस और नौ पंद्रह को घटा लीजिए तो आपको दिखेगा कि हाँ सर पंद्रह मिनट का अंतर हो रहा है। तो ये अगर क्वेश्चन ऐसे आए तो हम लोग इतना नहीं करेंगे, हम लोग ये देखेंगे ना, आपको याद रखना होगा, आप समझिए इस बात को कि कोई दस मिनट देरी से गया और एक कंडीशन ऐसा भी दिया है जब पाँच मिनट वो पहले पहुंच रहा है, तो कुछ करना नहीं होता है। आप ये जो देखिए, इसके लिए हम एक कलर दूसरा ले ले रहे हैं, हम बोलेंगे क्या कि ये जो दिख रहा है आपको पाँच मिनट पहले और यहाँ दिख रहा है दस मिनट देरी, आप इन दोनों को जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़िएगा ना, दस और पाँच कितना आएगा, दस और पाँच पंद्रह आएगा, और वही यहाँ पे समय का अंतर होगा, वही यहाँ पे समय का अंतर होगा। मतलब आपको इस चीज़ को आप समझ लीजिए बात को कि पहले और देरी, हम लोग डायरेक्ट याद भी करवा देंगे आपको, और समझने वाला बच्चा तो समझ लेगा। मान लीजिए आपको समझने में कोई प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो आप रट लेंगे कि पहले और देरी देगा ना तो समय का अंतर जो होता है ना, इन दोनों को जोड़ने से आता है, दस और पाँच पंद्रह, याद रहेगा। इस चीज़ को समझ लीजिएगा कि देरी पहले देगा, चाहे देरी पहले दे चाहे पहले देरी दे, इस कंडीशन में आप इन दोनों को जोड़िए। मतलब जोड़ने का मतलब जो देरी वाला समय दिया हो और जो पहले वाला समय दिया है, ये जैसे दस और ये पाँच, दस और पाँच पंद्रह, तो ये जो पंद्रह दिख रहा है आपको, ये समय का अंतर आ जाएगा। आपको हम पूरा डिटेल बता दे रहे हैं ये चीज़ को, तो इस चीज़ को आप देखिए, इस चीज़ को आप देख लीजिए। एक और आपको चीज़ समझा रहे हैं, एक और चीज़ समझा रहे हैं। मान लीजिए कि अब वही कंडीशन थोड़ा सा बदल दे रहे हैं, मान लीजिए कि कंडीशन बदल दे, मान लीजिए कि किसी को दस बजे ऑफिस जाना है, मान लीजिए उसको दस बजे एग्जैक्ट दस बजे ये लाइन खींच दे रहे हैं कि ये दस बजे ऑफिस जाना है, इस लाइन, इस लाइन को दस बजे मान लेते हैं। अब कोई कहे, एक आदमी ऐसा कहे कि हमको पंद्रह मिनट, अ, बीस मिनट मान लेते हैं कि बीस मिनट देरी हो गया, क्या मान लेते हैं कि बीस मिनट देरी हो गया, बीस मिनट देरी, ठीक है। अच्छा बीस मिनट देरी अगर उसको हो गया है तो अब बीस मिनट देरी हो गया, और एक और बात बता रहे तो यहाँ कितने बजे पहुँचा होगा, तो आप बोल सकते हैं सर यहाँ पे दस बज के बीस मिनट पे पहुंचा होगा, पहुंचा होगा कि नहीं पहुंचा होगा, पहुंचा होगा कि नहीं। अगर बीस मिनट देरी होगा तो वो दस बज के बीस मिनट पर पहुंचा होगा। और यहीं पे अगर हम ना एक और कंडीशन दे दें कि अगर वो पंद्रह मिनट देरी हो रहा है, इस बार, इस बार दूसरे चाल से चला तो पंद्रह मिनट ही देरी हुआ, मान लेते हैं कि पंद्रह मिनट ही देरी हुआ है, मान लेते हैं कि पंद्रह मिनट ही देरी हुआ है, ठीक है। तो अगर पंद्रह मिनट देरी होगा तो वो दस बजे पहुंचने की जगह कब पहुंचा होगा, तो आप बोलेंगे दस बज के पंद्रह मिनट पे पहुंचा होगा, होगा कि नहीं होगा। तो अगर आप ध्यान दीजिएगा, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो दोनों कंडीशन ले रहे हैं ये दोनों देरी वाला ले रहे हैं, मतलब एक जगह बीस मिनट देरी होगा तो दस बीस में पहुंचेगा, पंद्रह मिनट देरी होगा तो दस पंद्रह में पहुंचेगा। देरी होने का मतलब ज़्यादा TIME लिया ना। तो अगर आप ध्यान दीजिएगा तो इन दोनों के जो समय का अंतर है, अगर हम देखें यहाँ समय का अंतर क्या होगा, तो जो समय का अंतर है, समय का अंतर है वो कितना आएगा, आएगा यहाँ पे, तो आप बोलेंगे यहाँ दस बीस हो रहा है और यहाँ दस पंद्रह हो रहा है, दस बीस और दस पंद्रह में पाँच मिनट का अंतर है, तो हम बोलेंगे यहाँ समय का अंतर कितना है, पाँच मिनट का है। तो इस चीज़ को आप देखेंगे तो अब इतना नहीं किया जाता एग्जाम में आएगा, तो आप बस इतना देखेंगे ना, आप देखिए ये जो पाँच है आपको डायरेक्ट यहाँ से वैल्यू मिल जाता है, यहाँ से जैसे ये बीस मिनट देरी था और यहाँ कितना मिनट था देरी, पंद्रह मिनट देरी। आप इन दोनों को घटा लीजिए, अगर आप बीस और पंद्रह को घटाएंगे तो क्या मिलेगा, पाँच मिनट मिलेगा कि नहीं। तो देखिए इसी चीज़ को हम आपको समझाना चाह रहे हैं कि जैसे देरी देरी हो, सेम होने का, जैसे देरी देरी हो या पहले पहले हो, अगर देरी देरी का समय दिया हो, जैसे देरी हो रहा है फिर देरी हो रहा है, तो इन दो देरी देरी को घटा लेंगे ना जो समय दिया है, तो जो आएगा ना, जैसे यह बीस है यहाँ पंद्रह है, तो बीस और पंद्रह का को अंतर कीजिए, कितना आएगा, पाँच। तो जो ये पाँच आएगा ना उस समय का अंतर हो जाएगा। तो समय का अंतर ऐसे, अच्छा यहाँ पे ये भी कंडीशन हो सकता था पहले पहले वाला, जैसे आप यहाँ देख लीजिए, ऐसा भी कंडीशन हो सकता था कि ऐसा एक कंडीशन आ जाए कि कहे कि एक ऐसा कह दे कि बारह मिनट देरी, बारह मिनट देरी से, देरी नहीं पहले, सॉरी यहाँ तो पहले वाला देरी वाला तो बता दिया ना, मान लेते हैं बारह मिनट पहले पहुँच गया, पहले पहुँच गया। अच्छा अगर कोई बारह मिनट पहले पहुँचेगा तो कब पहुँचा होगा, कितने बजे पहुँचा होगा, अगर हम आपसे बोले तो आप बोलेंगे दस बजे पहुँचना था और वो बारह मिनट पहले पहुँच गया, तो कब पहुँच गया होगा, तो हम बोलेंगे नौ बज के कितना हो जाएगा, बारह घटा लीजिए साठ में से, तो दस जाएगा पचास और दो जाएगा अड़तालीस, नौ बज के अड़तालीस मिनट में पहुंचा होगा कि नहीं पहुंचा होगा, नौ बज के अड़तालीस मिनट में पहुंचा होगा, क्योंकि वो बारह मिनट पहले ही पहुंच गया, तो दस बजे पहुंचना था तो नौ पैंतालीस, नौ अड़तालीस में पहुंचा होगा। अगर हम यहीं पे ये बोल दें कि ये कंडीशन सी आया और यहीं बोल दें कि नहीं, अगर वो थोड़ा सा मान लीजिए कि दूसरा TIME दे दे, कहेगा कि नहीं दस मिनट पहले पहुंच गया, मान लीजिए वो दस मिनट पहले पहुंच गया, तो अगर वो दस मिनट पहले पहुंचेगा तो दस मिनट पहले पहुंच रहा है तो यहाँ कितना बजे पहुंचेगा, तो आप बोलेंगे नौ बज के पचास मिनट पहुंचेगा कि नहीं। तो आप देख लीजिए, अगर आप यहाँ नोट कीजिएगा तो यहाँ जो समय का अंतर यहाँ आएगा, इन दोनों का जो समय का अंतर आएगा वो कितना आएगा, ध्यान दीजिए। यहाँ लिख दे रहे हैं कि जो समय का अंतर आएगा, अंतर कितना आएगा, तो आप बोलेंगे नौ अड़तालीस है या नौ पचास है, इसका मतलब दो मिनट का अंतर है। तो आप यहाँ भी देख रहे होंगे कि बारह में से हम डायरेक्ट दस घटा लेते हैं तो जो दो आता वही यहाँ समय का अंतर आ रहा है, समय का अंतर दो मिनट आ रहा है कि नहीं, नौ अड़तालीस और नौ पचास में। तो हम बस बताना चाह रहे हैं यहाँ पे ये, अगर आप ध्यान दीजिएगा तो हम क्या बताना चाह रहे हैं आप थोड़ा सा समझिए। आप ये इसको पहले देखिए और फिर हम उसको दिखाएंगे कि क्या हम सिखाना चाह रहे हैं, बताना चाह रहे हैं आपको, चीज़ों को समझिए। मतलब हम बताना चाह रहे हैं कि देरी पहले वाला समय दे तो दोनों को जोड़ने से, ये दोनों जैसे पाँच या दस पंद्रह, तो इन दोनों को जोड़ने से समय का अंतर आ जाएगा। देरी पहले हो या पहले देरी हो, दोनों कंडीशन में मतलब अलग अलग हो, देरी पहले हो या पहले देरी हो, अगर उन दोनों समय को हम जोड़ देंगे तो वो जो आएगा वो समय का अंतर आ जाएगा। और एक हम आपको क्या बता रहे हैं कि देरी देरी हो या पहले पहले हो, इसमें क्या होता है, घटाने से आता है। देखिए बीस में से पंद्रह जाएगा पाँच, ये समय का अंतर आएगा। और यहाँ देखिए बारह में से दस गया दो, ये समय का अंतर आएगा। तो हम लोग एक्चुअल निकाल क्या रहे हैं, समय का अंतर ही निकाल रहे हैं। दोनों कंडीशन में क्या निकाल रहे हैं, समय का अंतर निकाल रहे हैं। लेकिन आपको समझना होगा, अगर सेम रहेगा, देरी देरी रहेगा या पहले पहले रहेगा, तो इस कंडीशन में दोनों को घटाने से, दोनों को घटाने से समय का अंतर आएगा। और अगर पहले देरी हो या देरी पहले हो तो जोड़ने से समय का अंतर आएगा। तो इस चीज़ को हम लोग थोड़ा सा क्वेश्चन पे देखेंगे, इसी डिटेल को हम लोग क्वेश्चन पे देखेंगे। तो आप लोग नोट कर लिए होंगे इस चीज़ को। तो ये तो समझाना बहुत ऐसा नहीं कि बहुत मुश्किल चीज़ है, लेकिन आप जब क्वेश्चन करेंगे ना तो जाके समझ में आएगा कि इम्प्लीमेंट कैसे हो रहा है। क्या होता है, कोई भी थ्योरी आप सीख रहे हैं, कोई भी आप थ्योरी सीख रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कैसे क्या हो रहा है। जैसे मान लीजिए यही क्वेश्चन है, चलिए इसी क्वेश्चन को देखते हैं। आप देखिए इस क्वेश्चन को, अगर आप इस क्वेश्चन को देखिएगा तो क्या बोल रहा है, एक आदमी अपने घर से, आप देखिए एक आदमी अपने घर से 27 किलोमीटर प्रति घंटा, देखिएगा यहाँ क्या बोल रहा है, एक आदमी अपने घर से 27 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से चलता है। और ध्यान दीजिए इसका, यहाँ पे कितना 7 मिनट देरी हो गया, मतलब 27 के स्पीड से चला ना तो 7 मिनट देरी हो गया। अब कह रहा है क्या अब देखिए कि अब जो है, अब कितना का स्पीड से चल रहा है, 45 के, और अगर 45 के स्पीड से चलेगा ना तो सत-, 17 मिनट पहले पहुंच जा रहा है। तो इस चीज़ को नोट कर लीजिए, समझिए बात को कि एक आदमी अपने घर से 27 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से चलता है तो 7 मिनट देरी होता है और अपने कार्यालय पहुंचता है देरी से, मतलब 27 के स्पीड से जा रहा है तो 7 मिनट देरी हो रहा है, और 45 के स्पीड जा रहा है तो 17 मिनट पहले ही पहुंच जा रहा है, स्पीड बढ़ाया है पहले पहुंच जा रहा है। तो कह रहा है उसके घर से कार्यालय की दूरी क्या होगी। तो इसमें बहुत सारा क्वेश्चन बनता है, हम धीरे धीरे सिखाएंगे, सारा क्वेश्चन हम ले आए हैं जितने तरह का इसमें बनता है। तो शुरू करते हैं, बात को समझिएगा। अच्छा, यहाँ DISTANCE SAME है, यहाँ घर से ऑफिस वाला जो बात है यहाँ DISTANCE क्या है, तो कहेंगे DISTANCE SAME है। ध्यान दीजिएगा, DISTANCE क्या है यहाँ SAME है। तो DISTANCE अगर SAME है ना तो हम लोग जानते हैं, यहाँ पे आपको ना एक चीज़ क्लियर दिया होगा, यहाँ स्पीड का आप अनुपात आराम से निकाल सकते हैं। देखिए तो स्पीड जो है दोनों का गिवन है, अगर हम यहाँ स्पीड लिखें तो स्पीड का जो अनुपात आएगा वो कितना आएगा, पहले 27 के स्पीड से जा रहा था और फिर कितने के स्पीड से जा रहा है बाद में, 45 के स्पीड से जा रहा है। तो स्पीड का अनुपात जो होगा वो 27 अनुपात 45 हो जाएगा। अच्छा, आपको पता है DISTANCE SAME होगा तो स्पीड को पलटने से क्या आता है, तो हम बोलेंगे स्पीड को पलटने से TIME आता है। तो TIME क्या हो जाएगा, तो हम बोलेंगे ये 45 अनुपात कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। 45 अनुपात क्या हो जाएगा, 27 हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। तो स्पीड को पलटने से TIME आता है। ये चीज़ हम आपको पढ़ाए हैं पिछले क्लास में भी, तो यही वाला बात बता रहे थे ना कि DISTANCE SAME है, DISTANCE SAME है तो स्पीड को पलटने से क्या आ जाता है, TIME आ जाता है। तो अगर हम इसमें देखें तो TIME, अगर यहाँ TIME का अगर अनुपात यहाँ थोड़ा सा आप छोटा कर सकते हैं, बड़ा बनाइएगा TIME ज़्यादा लगेगा। जैसे क्या से काट लिया जाए, नौ पंजे पैंतालीस और नत्तेरी सत्ताईस। तो यहाँ जो TIME का देखेंगे तो ये चीज़ हम अभी अभी हम लोग जो पढ़े हैं उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। इम्प्लीमेंट क्या करेंगे कि देखिए यहाँ पे, यहाँ 7 मिनट क्या हो रहा है देरी, यहाँ क्या हो रहा है 7 मिनट देरी, और यहाँ 17 मिनट पहले पहुंच जा रहा है। तो हम जान रहे हैं अभी अभी पढ़े कि देरी और पहले हो, देरी और पहले हो तो इसको जोड़ने से समय का अंतर आएगा। तो अगर हम यहाँ बोले, यहाँ पे अगर हम यहाँ लिखे कि समय का अंतर क्या होगा, दोनों कंडीशन में यहाँ लिख दे रहे हैं कि समय का अंतर क्या होगा, समय का अंतर क्या होगा, क्या होगा, समय का अंतर क्या होगा। तो आप बोलेंगे कि कुछ नहीं दिक्कत है सर, समय का अंतर चाहिए तो आपको पता है देरी और पहले अगर दिया हो तो दोनों को जोड़ने से आता है। तो 17 और 7 जोड़ दीजिए, तो 17 और 7 आप जोड़िएगा तो 24 आएगा। तो हम कहेंगे कि कितना हो जाएगा, तो कहेंगे सर 24 मिनट। हम क्या कहेंगे, क्या हो जाएगा, 24 मिनट। तो हम कह सकते हैं कि जो समय का अंतर क्या होगा, तो हम कहेंगे समय का अंतर जो होगा वो क्या होगा, चौबीस मिनट का होगा। तो समय का अंतर क्या होगा, तो 24 मिनट होगा। क्लियर होगा? चाहे आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख दे रहे हैं, जैसे अगर आपको लैंग्वेज में प्रॉब्लम है ना तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि समय का अंतर क्या होगा की जगह आप ऐसे लिख दीजिए कि TIME का अंतर, तो TIME का अंतर जो है वो कितना मिनट का है, तो कहेंगे 24 मिनट का। ये हम लिख दे रहे हैं कि TIME का अंतर कितने मिनट का है, तो 24 मिनट का है। ठीक है, तो कैसे होता है, तो कहेंगे सर देरी पहले वाला में ना, देरी और पहले दिया हो तो दोनों को जोड़ने से समय का अंतर आता है। TIME का अंतर कितना है, 24 मिनट। अब आप यहीं पे देख लीजिए, यहाँ TIME का अंतर कितना दिख रहा है, तो कहेंगे 2 यूनिट, 5 है यहाँ 2 है, यहाँ 5 यूनिट है, यहाँ 2 यूनिट है, तो यहाँ 5 है यहाँ 2 है, तो अंतर कितना यूनिट का है, 2। तो कहेंगे सर 2 का मतलब ही तो 24 मिनट दिया है, 2 का मतलब कितना मिनट दिया है जी, 24 मिनट। तो आप कह सकते हैं एक का जो एक यूनिट का जो वैल्यू होगा, 2 यूनिट का वैल्यू 24 मिनट, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना होगा, तो कहेंगे सर 12 मिनट होगा। एक यूनिट का जो वैल्यू होगा वो कितना आ रहा है, तो कहेंगे 12 मिनट आ रहा है। तो अगर एक यूनिट का वैल्यू अगर 12 मिनट आ रहा है तो आप चाहें तो किसी एक के मदद से आप दूरी निकाल सकते हैं। जैसे कि आप 5 के मदद से निकालेंगे तो क्या होगा, 5 ही के मदद से निकाल लेते हैं, कैलकुलेशन आसान पड़ने वाला है। तो कहेंगे 12 पंजे, देखिए एक यूनिट का वैल्यू 12 मिनट और यहाँ जो TIME है वो 5 है यूनिट है, तो 12 पंजे 60, तो कहेंगे यहाँ 60 मिनट का समय लिया होगा। अच्छा, यहाँ 60 मिनट का समय लिया गया है और इस 60 मिनट का जो समय लगा है वो किस स्पीड से लगा है, 27। देखिए ये जो 27 ही तो है, तो हम कहेंगे यहाँ पे अगर हम चाहते हैं कि DISTANCE फाइंड करें तो DISTANCE क्या होता है, हम बोलेंगे SPEED। तो यहाँ का SPEED कितना है, इसका वाला 27 है, तो कहेंगे DISTANCE जो आएगा वो कितना आएगा, 27 आएगा। ठीक है, और कोई कहे कि DISTANCE तो 27 है और अगर आपको SPEED DISTANCE sorry sorry DISTANCE निकालना है तो SPEED 27 है और TIME कितना है, 60 मिनट है, तो मिनट को घंटा करने के लिए 60 से भाग। तो ध्यान दीजिएगा DISTANCE बराबर क्या होता है, SPEED इंटू TIME। तो SPEED 27 है और TIME 60 मिनट था, तो 60 से भाग लगाएंगे तो घंटा हो जाएगा। तो अगर ये 60 से 60 काट लेंगे तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, 27 किलोमीटर। तो यही आ जाएगा। आप चाहते तो इस 3 के मदद से भी निकालते तो 27 ही आता, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 27 किलोमीटर। तो आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा कि कैसे किलोमीटर निकला, 27 किलोमीटर कैसे निकला, आप समझ में आ रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो हर तरह का सवाल है इसमें, और भी तरह से पूछता है, ज़रूरी नहीं हर बार DISTANCE से पूछे, यहाँ एक्चुअल TIME भी पूछता है और, अ, ये भी पूछ सकता है दूरी, एक्चुअल TIME और आपको एक्चुअल SPEED भी पूछता है। तो हम लोग सब समझेंगे चीज़ों को, पहले ये देखिए और इसको आप लिख लीजिए, हम लोग आगे बढ़ेंगे।
तो इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लिए होंगे। चलिए अब दो नंबर क्वेश्चन की तरफ से। तो देखिए इसमें कुछ कराए नहीं, इसमें अगर आप ध्यान दीजिएगा तो क्या हुआ था कि देरी पहले हो तो सत्रह और सात कितना, चौबीस। तो हम कहेंगे ये जो चौबीस है यही तो TIME का अंतर है, और यहाँ TIME का अंतर जो था वो दो यूनिट था पाँच से, तो दो का मतलब चौबीस, तो एक का मतलब बारह, एक का मतलब बारह, तो पाँच का मतलब बारह पंजे साठ, तो साठ मिनट सत्ताईस स्पीड है। तो DISTANCE बराबर SPEED इंटू TIME, काफ़ी ईजी सवाल है, ध्यान दीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन पे चल रहे हैं हम लोग, ठीक है। दो नंबर देखिए ये वाला सवाल, ये सवाल भी देखिए, कह रहा है रूबी तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से किसी मल्टीप्लेक्स में पिक्चर देखने के लिए जाती है और वो पाँच मिनट की देरी से पहुंचती है। यदि वह चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती तो पाँच मिनट जल्दी पहुंच जाती, तो प्रारंभिक स्थान से मल्टीप्लेक्स की दूरी कितनी है। तो सवाल वही है, आपको देखिए आपको समझा दे रहे हैं, पहले थोड़ा सा इसको हम लोग मैनेज कर लेते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए इसको, अच्छा देखिए अब जो क्वेश्चन है थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब देखिए कुछ करना नहीं है, आप पहले देखिए कि जो स्पीड है रूबी का, अच्छा यहाँ तो DISTANCE SAME होगा क्योंकि, अ, घ-, जहाँ से घर से जहाँ भी प्रारंभ कर रही है उस बिंदु से मल्टीप्लेक्स की बात हो रहा है, तो हम बोलेंगे यहाँ DISTANCE SAME है। क्या सेम है, तो कहेंगे DISTANCE क्या है जी, तो कहेंगे DISTANCE SAME है। DISTANCE क्या है तो सेम है, कोई दिक्कत यहाँ नहीं है, DISTANCE SAME है। अच्छा अगर हम बात करें यहाँ स्पीड का, तो स्पीड का जो रेशियो आएगा स्पीड का वो कितना आएगा, तो कहेंगे स्पीड जो है सर वो तीन और बाद में चार, तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि इसका स्पीड शुरू में तीन था, बाद में कितना है चार है, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्पीड का अनुपात तीन चार है, तो अगर हम बात करें कि TIME का क्या होगा, तो आप जानते हैं DISTANCE SAME है तो TIME का अनुपात पलट जाएगा, तीन चार है तो ये क्या हो जाएगा चार तीन, क्योंकि ये चीज़ हम आपको पिछले वीडियो में पढ़ाए हुए हैं कि DISTANCE SAME हो, DISTANCE SAME हो तो स्पीड को पलटने से क्या आता है, TIME आता है। अच्छा अब आपको मालूम है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे नोट कीजिएगा बातों को कि यहाँ पाँच मिनट की क्या हो रही है, देरी हो रही है, और यहाँ पाँच मिनट क्या हो रहा है, जल्दी पहुँच जा रहा है, मतलब पहले पहुँच जा रहा है। तो अगर हम बोले यहाँ समय का अंतर कितना होगा, TIME का डिफरेंस, TIME का अंतर कितना होगा, तो आपको अभी अभी हम सिखाए हैं शुरू में कि जो समय का अंतर आएगा ना, जो समय का यहाँ अंतर आएगा वो कितना होगा, तो हम जानते हैं कि देरी और पहले, जल्दी का मतलब पहले हो तो जोड़ने से आता है, मतलब अलग अलग हो, देरी पहले हो तो जोड़ने, देरी देरी रहता है तो घटाने से समय का अंतर आता है, पहले पहले होता है तो घटाने से समय का अंतर आता है, पर देरी पहले हो या पहले देरी हो, अगर अलग अलग होगा तो जोड़ने से समय का अंतर आएगा। तो पाँच और पाँच दस, तो हम कहेंगे यहाँ दस मिनट का अंतर है, तो हम कहेंगे TIME का अंतर कितना है जी, दस मिनट का है। अब आप यहाँ देख लीजिए कि यहाँ TIME में कितने का अंतर दिख रहा है, तो एक का, तो हम कहेंगे एक का मतलब कितना जी, तो कहेंगे एक का मतलब जो है ना सर वो दस मिनट है।
एक का मतलब कितना है, दस मिनट है। तो अब आप चाहें तो यहाँ रख लीजिए इस वाले पे, तो चार का मतलब, तो आप कह सकते हैं कि चार का मतलब कितना हो जाएगा, चार का मतलब कितना हो जाएगा जी, तो हम कहेंगे दस चौके चालीस मिनट। इसका मतलब इस वाले कंडीशन में कितना समय लग रहा है, चालीस मिनट लग रहा है। कितना समय लग रहा है, चालीस मिनट लग रहा है। तो फिर से तो DISTANCE ही मांगा ना, तो हम यहाँ कह सकते हैं कि अगर आपको DISTANCE चाहिए तो यहाँ का SPEED तीन है और समय चालीस है, तो तीन किलोमीटर पर घंटा SPEED है और जो TIME है वो चालीस है, तो चालीस मिनट को अगर हम साठ से भाग लगा देंगे तो घंटा हो जाएगा। तो तीस से साठ बीस बार में और बीस दूनी चालीस, इसका मतलब आंसर आ गया दो किलोमीटर। इसको लिखिए, आंसर आ गया दो किलोमीटर। अब इसमें एक और चीज़ हम आपको बताना चाहेंगे कि ज़रूरी नहीं है हर बार आपको ना DISTANCE ही पूछे, हर बार आपको DISTANCE ही पूछे ज़रूरी नहीं है। यहाँ देखिए दो चीज़ और पूछता है, अब हम आपको सिखाते हैं उस दो चीज़ को। पहले थोड़ा सा चीज़ों को समझिए, इसको थोड़ा सा हम लोग छोटा कर लेते हैं सब चीज़ों को, थोड़ा सा छोटा कर लिया जाए इसको तो हम लोग समझने में आसानी होगा। जैसे कि क्या क्या और मांगता है हम लोग उस पर भी विचार किया जाएगा। इसको इधर लगा देते हैं, ठीक है, जगह बन जाएगा तो सिखाने में बनेगा जी, ठीक है। तो देखिए यहाँ थोड़ा सा हम लोग जगह बनाए हैं चीज़ों को समझने के लिए कि कैसे कैसे क्या होगा। इसमें और भी सवाल, ये तो आंसर आ गया इसका दो किलोमीटर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसका आंसर क्या आ जाएगा दो किलोमीटर। लेकिन बार-बार ज़रूरी नहीं है कि आपको वही मांगे, कभी-कभी इसमें क्या मांग देता है, आपको बोल देगा ना, यहीं पे यही क्वेश्चन में ऐसे बोल देगा कि आपको एक्चुअल TIME क्या होगा। इसमें क्या बोल देगा, एक्चुअल TIME, एक्चुअल TIME क्या होगा, मतलब वास्तविक समय, हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, वास्तविक समय क्या होगा, वास्तविक समय क्या होगा। तो अगर कोई बोले कि एक्चुअल TIME बोल देगा तो कैसे सर बनाएंगे, तो बहुत आसान है। इसमें देखिएगा चीज़ों को समझिएगा, आंसर आपका दो किलोमीटर आ गया पर घंटे, दो किलोमीटर जो आया वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें अगर एक्चुअल TIME बोल देगा तो कैसे बनाएंगे। तो आप देखिए, तो यहाँ आप चाहें तो दोनों कंडीशन से आपको सिखा देंगे बनाना। पहले यहाँ देखिए, यहाँ कितना मिनट ले रहा था, चालीस मिनट। अच्छा, अगर तीन के SPEED से गया था तो कितना समय लगा था, चालीस मिनट लगा था। तीन के SPEED से गया था तो कितना समय लगा था, चालीस मिनट लगा था। तो आप जानिए यहाँ पे कि तीन के SPEED से अगर चालीस मिनट लगा, अब सोचिए कि चालीस मिनट लगा फिर भी जब गया ना तीन के SPEED से, यहाँ देखिए तीन के SPEED से फिर भी गया ना, तो जहाँ पहुँचा, मान लीजिए कि वो मल्टीप्लेक्स गया, फिल्म देखने के लिए गया मल्टीप्लेक्स मान लेते हैं, तो मान लीजिए जब मल्टीप्लेक्स पहुंचा ना तो उसका दोस्त सब उसको बोला ना कि ठीक है तुम आ तो गए हो पर पाँच मिनट देरी से आए हो, तीन मिनट, तीन किलोमीटर प्रति घंटा का SPEED से गया, तो उसका दोस्त जब पहुंचा ना, वो जैसे वो चालीस मिनट लगा के, अपना चालीस मिनट लगा के जब वो पहुंचा तो जैसे वो, वो गया मल्टीप्लेक्स में तो उसके दोस्त वहाँ थे और वो दोस्त उसको बोले कि तुम कितना लेट आए हो, पाँच मिनट देरी से आए हो। इसका मतलब ये है कि वो जो चालीस मिनट पे पहुंचा था फिर भी कितना देरी हो गया था, पाँच मिनट देरी हो गया था। इसका मतलब उसको चालीस पे नहीं पहुंचना था, पैंतीस मिनट में पहुंचना था, तब तो पाँच मिनट का देरी हो गया था। समझ में आ रहा है हम क्या बोल रहे हैं? ये हो गया आपका क्या है, एक्चुअल TIME, क्योंकि 40 मिनट लगा के पहुंचा तीन के SPEED से, फिर भी दोस्त बोल रहा है तुम पाँच मिनट देरी से आए हो, इसका मतलब वो 40 मिनट में जो पहुंचा उसको पैंतीस में पहुंचना था, तो हम कहेंगे इसका एक्चुअल TIME कितना होगा, पैंतीस होगा। आप चाहें तो इसके मदद से भी आप निकाल सकते हैं, किसके मदद से, ये तीन के भी मदद से निकाल सकते हैं। आप चाहें तो एक्चुअल TIME और सब चीज़ तीन के मदद से निकाल सकते हैं। कैसे, तो आप कहेंगे एक का मतलब दस, तो तीन का मतलब कितना, तो हम कहेंगे दस तीन तीस। अच्छा यहाँ कितना लगेगा, तो हम बोलेंगे ये तीस मिनट में सॉरी इसका आंसर आएगा। यहाँ वाला का, यहाँ वाला का समय कितना आएगा, तीस मिनट आएगा कि नहीं। देखिए एक का मतलब दस तो तीन का मतलब तीस, तो यहाँ से भी एक्चुअल TIME निकल सकता है। पता है कैसे, आप देखिए चार के SPEED से गया तो दोस्त बोला तुम पाँच मिनट जल्दी पहुंच गए हो, तो तीस मिनट लगा। अगर आप पाँच मिनट जल्दी पहुंच गए इसका मतलब उसको पैंतीस मिनट में पहुंचना था, तभी तो बोल रहा है ऐसा। तो आप चाहें तो इसके मदद से भी एक्चुअल TIME निकाल सकते हैं और इसके मदद से भी निकाल सकते हैं, आप जैसे मन वैसे निकाल सकते हैं। तो ये भी चीज़ों को समझिएगा। तो आप समझ पा रहे होंगे चीज़ों को। तो एक्चुअल TIME यहाँ पैंतीस होगा। आप इसके मदद से निकालेंगे तो कहेंगे सर दस तिहाई तीस मिनट लगा था और दोस्त बोला तुम पाँच मिनट जल्दी आ गए हो, चार वाला SPEED से गया था ये SPEED. तो कहेंगे कि अगर यहाँ पाँच मिनट, देखिए यहाँ पाँच मिनट जल्दी पहुँच गया, इसका मतलब एक्चुअल इसको पहुँचना कब था, पाँच मिनट जल्दी पहुँच गया, इसका मतलब पैंतीस मिनट था पहुंचने का TIME, जो एक्चुअल TIME था। तो आप एक्चुअल TIME आप दोनों के मदद से निकाल सकते हैं, कहीं से निकालिएगा पैंतीस मिनट ही आएगा। तो आप इस चीज़ को समझ लीजिए, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। तो धीरे धीरे चीज़ों को आप समझ पा रहे हैं। तो आप देखिए ये दोनों क्वेश्चन को, चार क्वेश्चन, चार तरह का इसमें वैरायटी होता है, हम सब आपको सिखा रहे हैं। देखिए देखिए ये क्वेश्चन है। तो अगर हम इस क्वेश्चन को करना चाहें तो क्या तरीका रहेगा, अब थोड़ा सा देखिए। ये क्वेश्चन भी उसी टाइप का है, थोड़ा सा बदल के है, ऐसा नहीं कि एकदम हूबहू है, थोड़ा ये बदल जाएगा। अच्छा देखिए, अगर आप यहाँ देखेंगे तो हम अगर ध्यान दें कि जो SPEED है वो क्या है। अच्छा यहाँ भी DISTANCE सेम होगा, पढ़ लीजिएगा कि एक आदमी अपने घर से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से शुरू करता है, वो अपने कार्यालय 10 मिनट देरी से पहुंचता है। मतलब 30 के SPEED से जा रहा है तो 10 मिनट देरी हो रहा है, और इस बार 24 के SPEED से जा रहा है तो 18 मिनट देरी हो रहा है। भाई चाल और घटा लिया और देरी हो रहा है, मतलब दोनों कंडीशन में देरी हो रहा है। और यहाँ तो DISTANCE सेम है, घर से कार्यालय ही जा रहा है, तो हम बोलेंगे DISTANCE सेम है। यहाँ लिख दे रहे हैं कि DISTANCE क्या है, तो कहेंगे DISTANCE सेम है। ध्यान दीजिएगा DISTANCE क्या है यहाँ, सेम है। तो DISTANCE अगर सेम होगा, DISTANCE अगर यहाँ सेम होगा तो कहेंगे कि अगर DISTANCE सेम है तो पहले लिख लीजिए SPEED का अनुपात, और SPEED का अनुपात अगर लिखे तो क्या आएगा, तो कहेंगे स्पीड का जो अनुपात आएगा वो क्या आएगा, तो कहेंगे पहले जा रहा था तीस के स्पीड से और बाद में जा रहा है चौबीस के स्पीड से, तो DISTANCE का, सॉरी स्पीड का अनुपात तो ये आ जाएगा, तो DISTANCE सेम रहेगा तो TIME कैसे होगा, तो हम बोलेंगे TIME को पलटने से हो जाएगा। तो इसको पलट लीजिए, तीस चौबीस है तो हम क्या लिख सकते हैं, चौबीस अनुपात तीस लिख सकते हैं, पलट सकते हैं ना। हम लोग को पता है कि स्पीड को पलटने से TIME आता है जब DISTANCE सेम होगा। तो अगर आप ध्यान दीजिएगा तो अभी हम अगर हम लोग पढ़े हैं यहाँ पे, यहाँ थोड़ा सा काट लेते हैं, छः से काट लिया जाए तो छः चौके चौबीस और छः पंजे तीस, तो चार पाँच TIME आ जाएगा अनुपात। और यहाँ देखिए कि शुरू वाले कंडीशन में दस मिनट देरी हो रहा था और बाद वाले में अट्ठारह मिनट देरी है, मतलब दोनों जगह देरी है, वहाँ दस मिनट देरी है। देखिए अभी तक हम लोग जो दूसरा दो क्वेश्चन किए उसमें एक जगह देरी हो रहा है तो एक जगह पहले पहुँच रहा है, लेकिन यहाँ दोनों जगह देरी है। तो हम लोग ये चीज़ों का थ्योरी शुरू में पढ़ चुके हैं कि यहाँ जो TIME का अंतर आएगा, यहाँ लिख दे रहे हैं TIME का जो अंतर आएगा वो कितना आएगा। तो हम जानते हैं कि जब दोनों जगह देरी देरी हो या पहले पहले हो तो घटाने से समय का अंतर आएगा। मतलब घटाने का मतलब यह है कि बड़का में से छोटका घटाइए, अट्ठारह में से दस गया आठ, इसका मतलब यहाँ TIME का जो अंतर आएगा वो कितना मिनट आएगा, तो कहेंगे आठ मिनट आएगा। TIME का अंतर कितना मिनट आएगा, तो आठ मिनट आएगा। मतलब देरी देरी हो या पहले पहले हो तो घटाने से जो होता है ना TIME का अंतर आता है। घटाने का मतलब बड़ा में से छोटा घटाइएगा, ठीक है, डिफरेंस कह लीजिए उसको। तो आप समझिए इस बात को, देरी देरी हो या पहले पहले हो, आप अंतर कर लीजिएगा, वही TIME का अंतर आएगा। तो यहाँ देखिए अट्ठारह और दस का जो अंतर है वो कितना मिनट होगा, आठ मिनट होगा। तो TIME का अंतर आठ मिनट, और यहाँ TIME का जो डिफरेंस है वो कितना है, एक यूनिट है। तो हम कहेंगे एक का मतलब कितना, तो एक का मतलब आ रहा है आठ मिनट, आ रहा है कि नहीं। तो एक का मतलब अगर आठ मिनट है तो आपको मांग क्या रहा है, दूरी। तो आप किसी से बना लीजिए, आप चाहें तो यहाँ लगा लीजिए, आप चाहें तो यहाँ लगाइए, कहीं लगा लीजिए। जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ लगाते चाहे यहाँ, कहीं से लगाइए। अगर हम मान लीजिए शुरू वाला से लगा ले यहाँ से, तो कहेंगे आठ चौके तो बत्तीस। तो हम कहेंगे यहाँ जो लगा उसको समय कितना लगा, बत्तीस मिनट लगा, लगा कि नहीं। तो हम कहेंगे अगर वो आ, एक यूनिट का वैल्यू आठ है, अच्छा कैसे आया, यहाँ समय का अंतर कितना है एक यूनिट, और TIME का जो वहाँ TIME का जो अंतर है, समय का अंतर है वहाँ आठ मिनट है, तो एक का मतलब आठ, तो एक का मतलब आठ आया, तो चार का मतलब आठ चौके बत्तीस। तो अगर हमको क्या बोला है ध्यान दीजिए, तो कहा है दूरी निकालने के लिए। तो अगर हमको DISTANCE निकालना है तो DISTANCE कैसे निकलता है, हम जान रहे हैं कि चौबीस मिनट यहाँ लगा है और चाल कितना है तीस, तो तीस गुना, सॉरी यहाँ बत्तीस मिनट लगा है, तो तीस गुना कितना हो जाएगा बत्तीस, और ये मिनट है तो भागा साठ कर लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, भागा साठ कर लेंगे तो घंटा में बदल जाएगा, तो तीस दूना साठ और दो से ये सोलह, तो हम कहेंगे आंसर आएगा क्या, सोलह किलोमीटर। ये आंसर आ जाएगा सोलह किलोमीटर। तो देखिए यहाँ आंसर क्या आ गया, सोलह किलोमीटर, आंसर सोलह हो गया। तो इसको लिख लीजिए आप लोग। तो बात समझ में आ रहा है आपको कि कैसे ये देरी देरी और ये वाला सवाल कैसे करते हैं, पहले पहले वाला। इसमें भी अगर कोई कहता है यहाँ कि सर मान लीजिए कि यहाँ एक्चुअल TIME मांग लेता तो अभी जो हम लोग सीखे तो कहते कि तीस वाला कंडीशन जो है ना उसमें दस मिनट देरी हो रहा है, इसका मतलब बत्तीस पे पहुँचा है तो दस मिनट देरी है, इसका मतलब उसको बाईस पे पहुँचना था। दस घटा लीजिए, दस मिनट लेट आया है ना तो इसको बाईस ही पे पहुंचना था जहाँ बत्तीस पे पहुंचा है, तो वैसे कर लीजिए। अगला क्वेश्चन में है वैसा क्वेश्चन, हम लोग देखते हैं अगला। देखिए इसमें सब ये वाला हम एकदम प्रैक्टिस के लिए आपको सिखा रहे हैं, ये क्वेश्चन जो है एकदम प्रैक्टिस के लिए सिखा रहे हैं, इसमें सब पूछा है, actual time, actual speed, total distance सब पूछा है। तो हम लोग एक एक करके सीखते हैं। इसमें क्या है क्वेश्चन आप देख लीजिए। करा एक बच्चा घर से स्कूल क्या चालीस के स्पीड से गया तो यहाँ पे दो घंटे क्या हुआ जल्दी पहुँचा है, और अगर वो तीस के स्पीड से गया तो एक घंटा जल्दी पहुँचा है, तो उसके वास्तविक चाल, कुल दूरी और वास्तविक समय। तो तरीका हमारा वही रहेगा, हम लोग जानते हैं कि DISTANCE SAME है, DISTANCE SAME है, हम लोग क्या जानते हैं कि DISTANCE SAME है जी। तो अगर DISTANCE SAME है तो हम लोग क्या करेंगे, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप स्पीड ले लीजिए, स्पीड का अनुपात आपको मिल जाएगा। तो हम कहेंगे स्पीड का जो अनुपात आ रहा है एक्चुअल वो कितना आ रहा है, तो हम कहेंगे वो चालीस और तीस है, स्पीड का अनुपात चालीस अनुपात तीस है। अच्छा, स्पीड का अनुपात चालीस तीस है तो जो TIME का अनुपात होगा उसका पलट जाएगा, उलट उल्टा होता है, तो ये तीस अनुपात क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अनुपात निकालेंगे तो तीन चार आएगा। अच्छा, आपको पता है दोनों कंडीशन में जल्दी जल्दी है, तो आपको अभी अभी बताए थे ये घटाने से समय का अंतर आता है, तो यहाँ कोई बोलेगा कि TIME का अंतर कितना है, डिफरेंस कितना है TIME का, तो TIME का अंतर बराबर कितना बताएंगे आप लोग, TIME का अंतर कितना बताएंगे आप लोग, बताइए कितना बताइएगा आप, बताइए कितना बताइएगा। देखिए यहाँ दो मिनट जल्दी है और एक मिनट यहाँ एक, सॉरी यहाँ एक दो घंटा जल्दी है और यहाँ एक घंटा जल्दी है, तो दोनों जल्दी जल्दी है। तो देखिए देरी देरी हो या पहले पहले, पहले पहले का मतलब ही तो जल्दी जल्दी होता है। तो यहाँ भी हम कहें घटाने से होगा तो दो में से एक जाएगा, एक आएगा, इसका मतलब TIME का अंतर कितना घंटा हो गया, तो हम कहेंगे एक आवर हो गया। TIME का अंतर कितना आ गया तो एक आवर हो गया, तो एक घंटा है। और यहाँ पे TIME का जो अंतर है कितना दिख रहा है, एक यूनिट दिख रहा है, तो हम कहेंगे एक यूनिट का जो वैल्यू है, यहाँ लिख दे रहे हैं कि जो एक यूनिट का वैल्यू है वो कितने घंटा है, तो हम कहेंगे एक यूनिट का वैल्यू जो है ना सर वो एक घंटा है। एक यूनिट यहाँ अंतर है समय का और एक टाइम का अंतर वहाँ एक घंटा है, मतलब एक का मतलब एक घंटा है। तो अगर हम चाहें तो आराम से आगे बढ़ सकते हैं, हम कह सकते हैं कि तीन का मतलब कितना होगा, तो कोई कह सकता है कि तीन घंटा होगा, तीन घंटा होगा। और अगर हमको देखिए यहाँ पे एक और बात है, निकालना चाल भी है, आपको दूरी भी और समय भी है, तो वास्तविक समय है, तो सब निकालेंगे हम लोग। पहले हम लोग दूरी निकालना होगा, चाहे सब निकाल लेते हैं धीरे धीरे, तो ये तीन घंटा। अच्छा यहाँ दूरी हम बोले DISTANCE कितना आएगा, तो कोई भी बोलेगा कि अगर हम यहाँ पे DISTANCE निकालना चाहते हैं तो बड़ी आसान है जी। आप क्या कीजिए, ये चालीस का स्पीड है और तीन घंटा लगा है, तो चालीस स्पीड इंटू टाइम, और ये घंटा में कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, तो कहेंगे चार तीन बारह, एक सौ बीस, DISTANCE जो हो जाएगा एक सौ बीस किलोमीटर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? DISTANCE क्या हो जाएगा, एक सौ बीस किलोमीटर हो जाएगा। अब इसी चीज़ में और देखिए, अब जो है आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दीजिए, देखिएगा, इसको हटा दीजिए, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान दीजिए, जैसे कि इसको थोड़ा सा नीचे रख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। अच्छा, DISTANCE एक सौ बीस कैसे आया आप लोगों को पता चल गया होगा, ठीक है। DISTANCE एक सौ बीस कैसे आया आपको पता चल गया होगा कि DISTANCE कैसे आएगा, तो हम बोलेंगे सर यहाँ तीन इसके मदद से निकाले कि तीन आवर लग रहा है चालीस के स्पीड से, तो DISTANCE होता है स्पीड इंटू टाइम, तो चालीस गुना तीन एक सौ बीस, ठीक है। अब बात है ये तो DISTANCE है, तो हमारा जो है कुल दूरी तो निकल गया, लेकिन एक जगह आप देखिएगा वास्तविक समय भी निकालना है। क्या निकालना है? वास्तविक समय भी निकालना है, लिखा है ना वास्तविक समय। तो अभी अभी हम लोग बात किए थे एक क्वेश्चन में, सेकंड नंबर क्वेश्चन में, कि जो एक्चुअल टाइम होगा कैसे निकलता है। आप एक बार देखिए, अगर कोई कहे कि हमको एक्चुअल टाइम चाहिए, यहाँ लिख दे रहे हैं, अगर आपको क्या चाहिए, एक्चुअल टाइम चाहिए, वास्तविक मतलब एक्चुअल टाइम, देखिएगा वहाँ पे लिखा भी रहता है कि वास्तविक मतलब क्या होता है, एक्चुअल टाइम होता है अंग्रेजी में। तो अगर हमको एक्चुअल टाइम चाहिए तो एक्चुअल टाइम कैसे निकलेगा, एक्चुअल टाइम कैसे निकलेगा, तो हम कहेंगे कि देखिए यहाँ पे तीन घंटा लग रहा था, चालीस के स्पीड से गया तो तीन घंटा में पहुँचा, और चालीस के स्पीड से जब गया तो कह रहा है दो घंटा जल्दी पहुँच गया था, दो घंटा क्या पहुँच गया था, जल्दी पहुँच गया था। तो कोई कोई कहे कि आपको तीन घंटा लगा के आप कहीं गए, आप कोई कहे ना तीन घंटा लगा के आप गए, और कोई कहे अरे आप तुम तो दो, दो घंटा पहले ही आ गए हो, कोई आपसे कहे कि आप क्या दो घंटा पहले ही आ गए हैं, तो तीन घंटा लगा के गए थे फिर भी दो घंटा पहले ही पहुँच गए, मतलब पहुँचना पाँच घंटे पे था। समझ में आ रहा है बात? तीन घंटा लगा था और चालीस के स्पीड से, तो चालीस के स्पीड से तीन घंटा लगा और दो घंटा जल्दी पहुँचा, इसका मतलब तीन घंटा लगाने के बाद भी दो घंटा पहले ही पहुँच गया, इसका मतलब पहुँचना पाँच घंटे में था, तो अब तो दो घंटा पहले पहुँच गया, तीन घंटा में पहुँचा। तो हम कहेंगे कि इसका मतलब एक्चुअल टाइम कितना होगा, पाँच आवर होगा। ध्यान दीजिएगा एक्चुअल टाइम कितना होगा, पाँच आवर होगा। आप देख लीजिए कि दो घंटा जल्दी पहुंचा है और तीन घंटा लिया। कोई आदमी, आप ही सोचिए कि आप तीन घंटा लगा के कहीं गए और आप जहां गए ना वहां के लोग आपसे बोल रहे हैं आप दो घंटा पहले ही पहुंच गए हैं, इसका मतलब तीन के जगह आपको पाँच घंटा लगना चाहिए था एक्चुअल टाइम। तो हम कहेंगे एक्चुअल टाइम कितना होगा, पाँच घंटा होगा। तो एक्चुअल टाइम पाँच आ गया। अब देखिए इसको, अब इसको भी हम लोग थोड़ा सा किनारे कर लेते हैं, नीचे कर लेते हैं। एक और चीज़ सीखना है ना, तो एक्चुअल टाइम कितना आ रहा है, पाँच घंटा आ गया। अब हम लोग देखेंगे एक्चुअल टाइम तो आ गया, अब आपको दिख रहा होगा कि कहा है क्या कि वास्तविक चाल भी बताइए। वास्तविक चाल, ये चालीस वाला तीस वाला नहीं, क्या बोला है, वास्तविक चाल बताइए। तो अगर हमको वास्तविक चाल चाहिए, अगर हमको क्या चाहिए, वास्तविक चाल चाहिए, एक्चुअल स्पीड चाहिए, देखिए यहाँ लिख दे रहे हैं एक्चुअल क्या चाहिए आपको, स्पीड चाहिए। तो अगर आपको एक्चुअल स्पीड चाहिए तो कुछ करना नहीं होगा। Distance स्पीड क्या होता है, Distance बटा में टाइम। तो Distance आपका 120 है, तो हम कहेंगे 120 ऊपर लिख दीजिए, और एक्चुअल टाइम कितना लगेगा, पाँच घंटा में पहुंचना था एक्चुअल टाइम, तो हम कहेंगे 120 किलोमीटर जाना है और एक्चुअल टाइम कितना है पाँच, तो यहाँ पाँच रखेंगे, तो पाँच से काटेंगे तो कहेंगे पाँच से कितना बार में, पाँच दूना दस, पाँच चौके बीस, इसका मतलब इसका जो एक्चुअल स्पीड होगा वो चौबीस किलोमीटर पर आवर होगा। तो देखिए आपको इस वाला में एक्चुअल स्पीड भी निकल गया, एक्चुअल टाइम भी निकल गया, Distance हम लोग ऑलरेडी निकाल रहे थे। तो एक्चुअल स्पीड कैसे निकलेगा, तो हम कहेंगे कुछ नहीं करना है, जो Distance है उसमें एक्चुअल टाइम से भाग लगा दिए। स्पीड क्या होता है, तो हम कहेंगे Distance बाई बाई में टाइम, Distance बाई में टाइम होता है। तो इसको देखिए एक बार इस क्वेश्चन को कि इसमें सब चीज़ निकाले हम लोग, इससे ज़्यादा इसमें नहीं होता है, इससे ज़्यादा इसमें नहीं होता है। मतलब इसमें क्या किए हम लोग, Distance भी निकाले, इसमें एक्चुअल टाइम भी निकाले, और एक और बात आप चाहें ना तो इस चार के मदद से भी सारा चीज़ निकाल सकते हैं। ये चार यूज कीजिएगा तो आपको तीस स्पीड यूज करना होगा तो भी हो जाएगा सब चीज़। लेकिन हम लोग यहाँ से इससे निकाले हैं, किसी से आप निकाल लीजिएगा आंसर आपका आएगा। तो एक बार आप देखिए कैसे कैसे हुआ। Distance निकालने के लिए क्या किए, तो भाई Distance निकाल तो दो तीन क्वेश्चन से रहे थे, चालीस गुना तीन कर दिए। एक्चुअल टाइम कैसे निकला तो दो घंटा जल्दी पहुँच गया तो तीन या दो पाँच हो गया। और एक्चुअल स्पीड कैसे निकलता है तो distance upon time, actual time लगा लीजिएगा। तो देखिए इतने तरह का जो क्वेश्चन बताएं इसमें, इस, इस वाले टाइप में जो देरी देरी पहले पहले वाले टाइप में, यही चार तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, इसके अलावा कुछ नहीं बनेगा इस वाले टाइप में। तो आज के लिए इतना ही है। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारे चैनल को। तो आज के लिए इतना ही।